हेलो क्लास, welcome है आप सभी का। Indian English poetry, okay, topic जो है वही हम बात करेंगे। Indian English Poetry है आपके सिलेबस में ये टॉपिक, इसकी बात करेंगे। और पोइट कौन-कौन से हैं जिससे क्वेश्चन आ सकते हैं स्टूडेंट, because इसमें आप देखेंगे कि, अ, इंडियन, अ, इंडियन इंग्लिश फिक्शन भी है and then Indian short stories in English भी है। तो इस हिसाब से तो आप पता है क्या करना है, Indian English poetry then fiction and short story, तो फिर आप सारे ही इंडियन इंग्लिश लिटरेचर पढ़ सकते हैं इसके तहत। लेकिन हाँ, मैं यहाँ पर आपको आज केवल पोइट्री का बताऊंगी, फिर फिक्शन और शॉर्ट स्टोरी के हम अलग से बनाएंगे। ओके, तो पोइट्री में हमारे इंपॉर्टेंट पोइट आ जाते हैं Kamala Das in Indian, okay, main जो मैं बता रही हूँ important, Kamala Das, Nissim Ezekiel, Rabindranath Tagore, Gitanjali जिनका है, Sarojini Naidu एंड Toru Dutt. जिसमें से कि प्रीवियस आपका एक एग्जाम पेपर जो मैं आपको शो करती हूँ, जिस उसमें आपके दो क्वेश्चन आए हैं Sarojini Naidu से पोइट्री में। ओवरऑल आप, आपकी इंडियन इंग्लिश लिटरेचर से फाइव क्वेश्चन आ रखे हैं उस पेपर में, बट पोइट्री से टू क्वेश्चन आए हैं Sarojini Naidu से। ओके, तो पोइट्री आज हम देख रहे हैं। और जैसे कि फिर आपके सामने और भी इंडियन राइटर हैं, Mulk Raj Anand, R K Narayan, Ruskin Bond, okay, Raja Rao, तो ये सारे फिक्शन में आ जाते हैं आपके। Okay, fiction and short story में हम आज पोइट्री के तहत कौन-कौन से राइट पोइट हैं उनको आज स्टूडेंट एमसीक्यूज में कवर करेंगे और उनके क्वेश्चंस कैसे आते हैं वो देखेंगे pattern. So Indian English poetry important poet that is Kamala Das, Nissim Ezekiel, Rabindranath Tagore, Sarojini Naidu and Toru Dutt. ये मैंने मेन फाइव ले लिए हैं। फिर भी एक दो ऐसे नाम भी हैं जो आज आपको इस लेसन में मिलेंगे जिनसे जो क्वेश्चन बनता है बस वही क्वेश्चन आप देख लेना और उनको इतना डीप उनकी बायोग्राफी नहीं पढ़ना है। एक बात और कि ये जितने भी आपके सामने राइटर्स दिख रहे हैं इनकी सेपरेट biography, सेपरेट एमसीक्यूज़ भी मैं बना चुकी हूँ और आप लोग कई सारे बच्चे देखते रहते हैं, पर ये स्पेशल लेसन मैं इसलिए बना रही हूँ कि आपको एक जगह सब मिल जाए। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं ये सारा कंटेंट अपलोड कर दूँगी। इंडियन इंग्लिश लिटरेचर का एक, एक अलग से प्लेलिस्ट भी बना हुआ है, अगर वो आप पढ़ लें तो आपके ये तीनों topic Indian poetry, Indian fiction and Indian short story complete है ऑलरेडी। फिर भी मैं ये लेसन बना रही हूँ फॉर आपके स्पेशल एग्जाम के हेल्प के पर्पज़ से। Okay, Indian English poetry question देख लेंगे। Sarojini Naidu जी के जो दो क्वेश्चन आए हैं वो कौन से आए हैं, तो बायोग्राफी से एक क्वेश्चन ये आया है, देख लेंगे। The Nightingale of India was a title given to Sarojini Naidu by, तो ये इनको टाइटल किसने दिया था? Mahatma Gandhi. The Nightingale of India was a title given to Sarojini Naidu by Mahatma Gandhi. Okay, अच्छा ये एक क्वेश्चन आ गया और एक और यहाँ आया था इनका question, that is important. Sarojini Naidu's unpublished works were brought out after her death under the title. तो इनका ऐसा वर्क जो पब्लिश नहीं हुआ था इनके लाइफ टाइम में और इनकी डेथ के बाद पब्लिश कराया गया था, that is the feather of dawn. बाकी ये सारे वर्क भी इन्हीं के ही हैं। ओके, तो ऐसे क्वेश्चंस इनके पोएट्री से टू क्वेश्चन आए थे, अगेन मैं बता रही हूँ, एंड फाइव क्वेश्चन आपके आ रखे हैं पूरे इंडियन से। अब हम लोग शुरू करेंगे। आज जो एमसीक्यूज हमारे सामने है उसमें आपको कमला दास मिल जाएंगे, Nissim Ezekiel, Rabindranath Tagore, Sarojini Naidu and Toru Dutt, ये मेन रहेंगे। इनके क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, एक तो और मिलेंगे वेद प्रकाश मेहता जी का एक इंपॉर्टेंट वर्क है, कुछ ऐसे कि उनका वर्क इतना फेमस हो गया तो जस्ट वो क्वेश्चन ले लिया गया, आप उनकी बायोग्राफी वगैरह क्या आ जाएंगे पढ़ने। चलिए, which of the following Indian English poets was professor of English at Bombay University? That is Nissim Ezekiel. Nissim Ezekiel का birth Bombay, death Bombay and professor of English भी वो बॉम्बे में ही रहे। इनका लाइफ स्पान है 1924 से 2004। ओके, पद्मश्री 1988 में मिला है इनको एंड साहित्य अकेडमी अवार्ड 1983 में मिला है, लेटर डे साल में इनके वर्क के लिए। ये हो जाता है क्यों, ये क्यों लिए गए इतने सारे इंपॉर्टेंट Nissim Ezekiel, ये इंपॉर्टेंट क्योंकि इनके अवार्ड होते हैं, इनके प्राइज़ होते हैं, पद्मश्री, पद्म विभूषण, साहित्य अकेडमी अवार्ड, तो ही इनको लिया जाता है स्टूडेंट। ओके, मैं कई बार बता चुकी हूँ ये point. Ezekiel's poem background casually is written about, work पे फोकस करते चलना, कौन कौन से वर्क हैं इनके। तो बैकग्राउंड कैजुअली एक वर्क है, एज़ेकिल का पोएम है जो कि इन्होंने खुद लिखी है, अ, और ये एक इनका ऑटोबायोग्राफिकल वर्क है। इसके थ्री सेक्शन है और इन्होंने अपने चाइल्डहुड को डिस्क्राइब किया है इस पोएम में एज अ फर्स्ट पर्सन, ठीक है, कि मैं ऐसा मैं वैसा बचपन में, लाइक फर्स्ट पर्सन के रूप में। Background casually by Ezekiel and, uh, क्या है इनका ऑटोबायोग्राफिकल पोएम है। Next question, the exact name is the name of a volume of poetry written by. Exact name भी इन्हीं का ही है, Nissim Ezekiel का student. Nissim Ezekiel father of modern English poetry कहे जाते हैं by many critic. Okay, Sahitya Akademi award इनको 1883 में मिला था, लेटर डे साल में इनका वर्क है ये। तो एग्जैक्ट नेम जो इनका वॉल्यूम है पोइट्री रिटन बाय, ये किसका लिखा हुआ है, Nissim Ezekiel का है। 1924 में इनका जन्म हुआ था। A time to change was written by, again time to change किसका वर्क है, Nissim Ezekiel का है स्टूडेंट। देखिए और कैसे क्वेश्चंस आ चुके हैं, ये क्वेश्चन आ चुके हैं। इसके अलावा मैंने Nissim Ezekiel के सेपरेट जो एमसीक्यूज़ का लेसन बनाया है और बायोग्राफी का, वो सब डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं पिन कर दूंगी, आप लोग उसको भी ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे तो मिक्स ले रही हूँ मैं और टोटल क्वेश्चंस लाइक 26 और 27 है, पर वो सारे ज़रूर देख लें। Time to change by Nissim Ezekiel, background casually Nissim Ezekiel, exact name by Nissim Ezekiel.
Bombay. Which of the following is not a poem by Kamala Das? Kamala Das is very very important poet. Kamala Das, Kamala Surayya, Madhavi Kutty, ये इन्हीं के ही नाम हैं और किस वे में है सारे क्वेश्चन अभी हमारे सामने आएंगे। कमला दास, इनमें से कौन सी पोएम इनकी नहीं है? So the answer is Night of the Scorpion Kamala Das की नहीं है, ये Nissim Ezekiel जी की है। Okay, so Summer in Calcutta, the Dance of the Eunuch and Krishna, ये सब कमला दास का इंपॉर्टेंट वर्क है। My story इनकी ऑटोबायोग्राफी है। Kamala Das poetry can be best described as confessional. Kamala Das confessional poet कही जाती हैं, तो इनकी पोइट्री कन्फेशनल वे में लिखी गई है। काफ़ी अपने लाइफ को ही कन्फेस किया इन्होंने अपने वर्क में। What is the real name of poetess Kamala Das? Madhavi Kutty, ये इनका रियल नेम हुए student. Okay, Malayalam and English में लिखती हैं, मलयालम इनका मदर टंग रहा। एंड जो इनका ऑटोबायोग्राफी है that is my story, वो भी पहले इन्होंने मलयालम में लिखी थी ओरिजिनली, then वो इंग्लिश में my story से ट्रांसलेट हुई। What is the title of Kamala Das autobiography? आ गया question, that is My Story. And My Story originally Malayalam में लिखी थी, जिसका टाइटल था एंते कथा। My story का नाम क्या था मलयाली में? एंते कथा। आ जाता है क्वेश्चन क्योंकि एंते कथा पब्लिश हुआ था 1973 में, पर my story कब पब्लिश हुआ था? 1976 में, in English, autobiography of Kamala Das. ऊपर जो दो इंपॉर्टेंट वर्क दिए गए हैं, Summer in Calcutta and the Decadents, ये भी कमला दास जी के वर्क हैं। Who is the author of Summer in Calcutta? That is Kamala Das. Okay, Kamala Das, Madhavi Kutty इनका जो रियल नेम कह लें। The Old Playhouse and Other Poems was written by, answer is student B, ये भी कमला दास की ही पोयम है, Old Playhouse, the Old Playhouse and Other Poems. यहाँ मैं पोयम्स नेम आप क्वेश्चन देख लीजिए जो आ चुके हैं और ऐसे ही आते हैं, वही यहाँ आपको शो कर रही हूँ मैं। तो ये क्वेश्चंस इनके वर्क से आ रहे हैं, Decadents, My Story and Summer in Calcutta, देख लीजिए। Okay, next one is who is the author of the volume of poems the Dissident? Dissident again Kamala Das का ही बता चुकी हूँ मैं आपको। तो Kamala Das is the poet, poet of, poetess of the Dissident. Work name हम फोकस कर लेंगे, Dissidents Kamala Das, Das Dissident. Next one is who among the following later embraced Islam. जैसे कि मैंने आपको इनका नाम बताया ना कमला सुरैया, तो वो इसीलिए हो जाता है कि ये अपने लाइफ के अंतिम समय पे एक इस्लाम जो है धर्म अपनाकर कमला सुरैया अपना नाम रख लेती हैं। तो वही पूछ रहे हैं, उसमें नाम नहीं बताया गया, ऐसे नाम भी लिखा रहता है। अभी आप सर्च करेंगे तो इनके दोनों नाम लिख कर आएंगे, माधवी कुट्टी भी लिख कर आएगा। Who among the following later embraced Islam, इनमें से किस राइटर पोएट ने ऐसा किया? That is Kamala Das. Okay, next one is in his poem a Morning Walk, Nissim Ezekiel important poem that is Morning Walk की बात चल रही है यहाँ पे। ये मॉर्निंग वॉक पोएम में एक बात करते हैं एक सिटी के बारे में, बारबेरिक सिटी Sick with slums, deprived of season, blessed with rains, it hawkers, beggars, iron lunged procession led by frantic drums. ये लाइन इन्होंने बॉम्बे के लिए बात की है। तो आप देखेंगे ना, बॉम्बे में इनका जन्म है, बॉम्बे में डेथ है, बॉम्बे यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर है, हालांकि ये विजिटिंग प्रोफेसर भी रहे लीड्स यूनिवर्सिटी में, पर बॉम्बे यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर भी रहे वहाँ। तो मुंबई की ही ये बात कर रहे हैं अपनी पोयम अ मॉर्निंग वॉक में। आपको याद रख लेना है a morning walk poem by Nissim Ezekiel. Okay, आप कनेक्ट भी कर सकते हो, स्लम सीज़न कैसा है वहाँ का, ब्लेस्ड विथ रेन्स, तो मुंबई में बारिश होती है, वहाँ के हॉकर्स, बेगर्स, आयरन लंग्ड, ऐसे। Next one is identify the poet from the following who has written portrait of India. ये अलग क्वेश्चन मैंने जैसे बोला था, तो ये एक राइटर है Ved Prakash Mehta, Indian American touch है इनका। ओके, तो पोर्ट्रेट ऑफ इंडिया इन्होंने ये वर्क लिख रखा है, तो आप यहीं से इनको बस यहीं ऐसा याद कर लें, portrait of India by Ved Prakash Mehta. Publish हुआ है ये वर्क इनका 1970 में। The gift of India, bangle seller, the anthem of love, poems name है ये सारी। Okay, the gift of India, bangle seller, the anthem of love, palanquin bearers. Identify the author from the following. तो ऑथर कौन है? Sarojini Naidu है इन सब की author, poet, poetess. Identify the poet who has written Sita speak. जैसे वो वेद प्रकाश मेहता का एक क्वेश्चन आ रखा है ना, पोर्ट्रेट ऑफ इंडिया, ऐसे ये भी है सीता स्पीक, जो, उम, इसके इस वर्क की हमको पोइट का पता लगाना है। Indicating the society for the injustice meted out to women down the ages. ये सीता स्पीक आप याद रख लेना, ये वर्क है बीना अग्रवाल जी का। ओके, इकोनॉमिक्स है ऐसे। Next one is who out of the following was highly influenced by French Romanticism, French language and literature. तो कौन है इसमें से? हम्म, टिक लगे हुए हैं और टोरू दत्त है, ठीक है। तो ये French romanticism and French language literature से इन्फ्लुएंस रहते हैं, इनमें से कौन? टोरू, टोरू दत्त। ये बायोग्राफी के, अ, एम सी क्यूज़ बन, बन चुके हैं, बहुत ही फेमस है ये भी। आवर कैजुराना ट्री इनका वर्क है। तो फ्रेंच से कौन टच में था इनमें से? Govind Madhusudan Dutt and Toru Dutt. Toru Dutt is the correct answer. Okay, next one is all the life of the tiny figure seemed to concentrate itself in the eyes. They turn towards beauty as the sunflower turns toward the sun. तो ये लाइन बोली गई है आर्थर मिलर ने Sarojini Naidu के लिए। हम्म, जितनी भी लाइफ है टाइनी फिगर्स की, ठीक है, इस तरह से Sarojini Naidu ने जो वर्क लिखा है ना, तो वो बता रहे हैं कि ये जो इन्होंने लिखा है टाइनी फिगर्स, छोटी छोटी चीज़ों के बारे में ऐसा लिख दिया है, कंसंट्रेट कर रहे हैं वो खुद पर, वो सारे, है ना, आइज़ पर। They turn towards beauty as sunflower turns toward, जैसे कि वो सारे ब्यूटी इतने लग, वो सारे जो टाइनी फिगर्स हैं ब्यूटी की तरफ इतने टर्न हो गए हैं, बिल्कुल ब्यूटीफुल लग रहे हैं, जैसे कि सनफ्लावर टर्न करता है सन के लिए। ये Arthur Miller quotation for by Arthur Miller for Sarojini Naidu. Identify the poems from the following in which we get a moving picture of a mother suffering written by Ezekiel. Ezekiel का जो पोयम है नाइट ऑफ द स्कॉर्पियन वो है, एंड इज़ेकियल का पोयम है, इसमें ना एक मदर होती है, उनको स्कॉर्पियन जो है काट लेता है। तो यही वो बोल रहे हैं कि एक we get a moving picture of mother suffering. हमको पूरा अगर आप ये पोएम पढ़ेंगे तो एकदम ब-, बहुत ही ज़्यादा इसमें इमेजरी डिवाइस है, फुल इमेजिनेशन आपकी आंखों के सामने पिक्चर चलेगा। ऐसा आप पोएम पढ़ेंगे तो लगेगा कि आप सामने चल रहा है वो सब। ओके, तो मूविंग पिक्चर दिखती है, एक मदर कितना सफ़र करती हैं। Night of the scorpion poem है इज़ेकियल की। Paying a tribute to a Bengali poet who wrote in English also, Sri Aurobindo said, The God himself took up thy pen and wrote. Who was he? देखिए, अ, मधु, ये जो है हमारे माइकल मधुसूदन, ओके, ये हो गए। इनके लिए औरबिंदो जी ने ये लाइन बोली है कि the God himself took up thy pen and wrote, कि गॉड खुद उनका पेन लेकर लिखते थे, लिखे हैं। इनका वर्क इतना ज़्यादा डिवाइन रहा है जो इन्होंने बोला औरबिंदो जी ने। ओके, तो ये उनको ट्रिब्यूट दिया है एक बंगाली पोएट को, दो, जो कि है माइकल मधुसूदन जी। ऐसे ही क्वेश्चन कुछ अलग आ जाते हैं। Who has written our Casuarina tree, a splendid Keatsian poem. Keatsian means होता है जो हमारे जॉन कीट्स है ना, उनका स्टाइल फॉलो करके ये पोएम किसने लिखी है, अवर कैजुरियाना ट्री, Toru Dutt का वर्क है स्टूडेंट, ये इंपॉर्टेंट वर्क है Toru दत्त का अवर कैजुरियाना ट्री। ये क्वेश्चन इनका यहीं से बन जाता है Toru दत्त का। Nissim Ezekiel was born at Bombay, कहाँ जन्म हुआ इनका, बॉम्बे में हुआ है 1924 में, and death is 2004। The Professor and Philosophy are famous poems written by Nissim Ezekiel. Okay, तो ये वर्क है और Nissim Ezekiel इसके पोइट हैं। Which of the following poems is not composed by Sarojini Naidu? इनमें से कौन सी सरोजिनी नायडू की नहीं है? नंबर 4 इंडियन फिलोसफी उनकी नहीं है, वो सर्वपल्ली राधाकृष्ण जी की है, इंडियन फिलोसफी। ओके, तो ये जो वर्क है Palanquin Bearers, Songs of Radha, Fisherman of Coromandel. अब आज के ही इस लेसन में आपने सरोजिनी नायडू के कितने सारे वर्क देख लिए, अभी पीछे एक क्वेश्चन आए तो कितने सारे उसमें नाम थे। अगर एक जगह आप लिखेंगे तो आपकी आज ही आज में ten, eight to ten poems इनकी कंप्लीट रहेंगी सरोजिनी नायडू जी की। Where the mind is without fear and the head is held high, where knowledge is free. ये कोटेशन है पहले तो यहाँ तक, okay. And where the world has not been broken, अच्छा ये पूरी कोटेशन ही है और कहाँ है ये, तो ये कोटेशन आपकी है Ravindra Nath Tagore जी की गीतांजलि में है student. Where the mind is without fear and the head is held high, where knowledge is free, where the world has not been broken into fragments by narrow domestic walls. Gitanjali का कोटेशन है by Rabindranath Tagore.
Kamala Das was famous for short poems and stories. Which of the following is not written by her? तो द आ संगम सिटी इनका नहीं है, खुशवंत सिंह जी का है वो। कमला दास के बाकी work and the freaks, looping glass, the suicide, ये हो गए शॉर्ट पोएम्स एंड स्टोरीज। अब हम जब शॉर्ट स्टोरी का वीडियो देखेंगे ना तो वहाँ पे भी आ ही जाएंगी ये। तो आप अगर, मैं तो सेपरेट बता रही हूँ, अगर आप मिक्स भी कहीं इंडियन पढ़ रहे हैं तो आपका उसमें नुकसान नहीं है, क्योंकि आपके सिलेबस में पोइट्री भी है, फिक्शन नॉवेल्स भी हैं एंड शॉर्ट स्टोरीज भी है, तो आप सारे राइटर्स को कंसिडर कर सकते हैं, important. Consider the following following statements Sarojini Naidu. अब ये स्टेटमेंट देख लो और हमें कोई बताना है कि इनमें से कौन से करेक्ट हैं। तो option number 1 and option number 4 correct है स्टूडेंट इसमें, that, uh, was called the nightingale of India, पुकारी जाती हैं, ठीक है, and was a poet and a great lyric writer who emoted through her poem. ये भी इंपॉर्टेंट पोएट थी एक। अच्छा, अब ये कह रहे हैं वॉज नॉट अ पोएट, तो ये गलत है, and was not in touch with Symonds, ये सब गलत है। First and 4 is correct one. Okay students, तो आज हमारे टोटल एमसीक्यूज़ कंप्लीट हो गए हैं। At least twenty six, twenty five to twenty six MCQs रहे। Kamala Das, Nissim Ezekiel, Rabindranath Tagore, Sarojini Naidu, Toru Dutt, हमने इनके मिक्स क्वेश्चंस आज इस लेसन में कवर किए। एंड Indian English Poetry के लिए इंपॉर्टेंट पोइट्स हैं, इनकी बायोग्राफीज एंड एमसीक्यू जो सेपरेट है वो भी ज़रूर देखें। Thank you so much for watching this lesson. Share ज़रूर करें फॉर, uh, विथ नीडी पर्सन जो study कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं। Okay, and thank you so much for watching this lesson. खुश रहें, पॉजिटिव रहें। जय हिंद।